Hello friends, welcome back to our channel Smart Traders Club. और दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, इस चैनल के माध्यम से, इस वीडियो के माध्यम से हम nifty 50 और Bank Nifty का डेली एनालिसिस करते हैं। ये एनालिसिस करने के लिए हम यूज करते हैं Technical Analysis का और साथ में रीड करते हैं Option Chain को। दोस्तों, ये एनालिसिस करने के साथ में ही नेक्स्ट सेशन में nifty 50 और Bank Nifty के अंदर जो भी Levels पॉसिबल होते हैं हम उन Levels के बारे में डिस्कस करते हैं, उन्हें नोट डाउन करते हैं, ताकि नेक्स्ट डे जब भी आप Nifty या Bank Nifty में कोई पोजीशन बनाएं तो इन Levels को ध्यान में रखते हुए अपनी स्ट्रेटजी को डिजाइन कर सकें। साथ में हम डिस्कस करते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में and logic behind that trade too. दोस्तों, हमारी कोशिश होती है कि ये वीडियो अब तक रोज रात को 9 बजे या 9 बजे के पहले पहुंच जाए। साथ में इस चैनल पर आपको Technical Analysis और ट्रेडिंग टेक्निक से रिलेटेड वीडियोस भी रेगुलरली देखने को मिलते रहते हैं। फॉर एग्जाम्पल, अगर आप ऑप्शंस के अंदर में ट्रेड करते हैं तो Option Chain को किस तरह से इफेक्टिवली रीड करें, साथ में कौन से स्ट्राइक के ऊपर में बायर्स एक्टिव हैं या सेलर्स एक्टिव हैं, या तो कौन से स्ट्राइक पे काम करने की वजह से आपको मैक्सिमम बेनिफिट हो सकता है। इसके अलावा टेक्निकल पैटर्न्स को किस तरह ऑप्शन के साथ में मिक्स करके ट्रेड करें, इन सब सब्जेक्ट को कवर करते हुए वीडियोस आपको हमारे प्लेलिस्ट में मिल जाएंगे। सो फ्रेंड्स, इसी तरीके से नई नई चीजों को सीखते रहने के लिए और अपने आप को अपडेट रखने के लिए हम आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। सो फ्रेंड्स, शुरू करते हैं हमारा आज का वीडियो जो है nifty 50, Bank Nifty और हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। शुरुआत करेंगे हम इंडिया विक्स के साथ में। इंडिया विक्स 30 के नीचे सेटल होता हुआ नजर आ रहा है, बढ़िया है, बुल रन कंटिन्यू हो सकता है अगर ये और इसी तरह से नीचे जाता रहे तो। आज के दिन की बात करें तो आज शुरुआत होते ही थोड़ा सा बुलिश होने की कोशिश हुई थी। आ, मैं बात कर रहा हूँ इंडिया विक्स की, थोड़ी बुलिश होने की कोशिश हुई थी, यानी मार्केट नीचे जा रहा था, लेकिन बाइंग इमर्ज हुई नीचे से एंड हमें अच्छा खासा रैली देखने को मिला। सो, अगर हम nifty 50 देखें तो nifty 50 के अंदर में लगभग लगभग 150 पॉइंट्स का गेन हमें देखने को आज मिल रहा है। 152 पॉइंट्स का गेन है। क्लोजिंग हुई है 10,244। बहुत दिनों बाद इस रेंज के अंदर में क्लोजिंग देखने को हमें मिली हुई है। एंड जो हमने वीडियो वेडनेसडे की वीडियो के अंदर में जो ब्रैकेट के बारे में बात किया था वो ब्रैकेट टूटते हुए भी नजर आया हुआ है। ओपनिंग हुई थी 10,119 पे एंड लो बनाया 10,072 का, हाई बनाया 10,272 का। क्लोजिंग लगभग लगभग आप बोल सकते हैं कि हमारी जो हाई पॉइंट थी उसके आसपास ही हुई है। पूरा दिन में कितने पॉइंट्स का मूवमेंट किया? पूरे दिन में लगभग लगभग 200 200 पॉइंट्स का मूवमेंट करते हुए Nifty दिख रहा है। Bank Nifty के बारे में बात करें 381 पॉइंट्स का मूव देखने को मिल रहा है। 21,338 पे देखने को मिल रहा है हमें Bank Nifty. ओपनिंग हुई थी 20,970 पे, थोड़ा नीचे गया 20,878 तक, हाई बनाया 21,467 एंड क्लोजिंग जो है ये जो लास्ट क्लोजिंग थी वो 21,000 के नीचे थी, आज की क्लोजिंग 21,000 के ऊपर दिख रही है। सो, कितने पॉइंट्स का मूव है, लगभग लगभग आप देखेंगे 580 पॉइंट्स का मूव यहाँ पे भी देखने को मिल रहा है। सो, Nifty और Bank Nifty दोनों के अंदर में हमें अच्छा गेन देखने को मिला आज के दिन में। इनफैक्ट अगर मैं बोलूं तो कल का रैली जो था आज वो कंटिन्यू हुआ। कल का जो कैंडल था, मैं नॉर्मली बोलता हूं कि थर्सडे के कैंडल के ऊपर मैं इतना बिलीव नहीं करता हूं। आज फॉलो बाइंग की एक्सपेक्टेशन थी, अगर फॉलो बाइंग होता तो डेफिनेटली ऊपर जाते, तो फॉलो बाइंग आज देखने को मिली है। लेकिन जो Bank Nifty के अंदर में रेंज है उस रेंज के ऊपरी लेवल पे हम जाते हुए नजर आ रहे हैं, वहां से थोड़ा प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिला है, बट इवन then अगर आप देखेंगे तो हम हायर पॉइंट के आसपास में जाके हमने क्लोजिंग दी है। Nifty और Bank Nifty दोनों के दोनों के लिए अच्छा साइन है ये। बात कर लेते हैं हमारे इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में। सो दोस्तों मॉर्निंग में मैंने मेरे Talegram चैनल पे 9:30 से 10 o'clock के बीच में मेरा व्यू रखा था और व्यू वाज वेरी क्लियर कि Bank Nifty जो है वो फिलहाल के टाइम पे माइल्डली बुलिश लग रहा है। Why am I said mildly bullish? Because 10,200, माफ करिएगा 21,200 एक ऐसा लेवल था जहां पे थोड़ा सा रेजिस्टेंस नजर आ रहा था और ये हमने कल के वीडियो में डिस्कस भी किया था। जैसे ही हमने 21,200 तोड़ा, फॉलो बाइंग देखने को मिली and we went up till 21,467 also. So view mildly bearish था और ऐसा लग रहा था कि 21,200 के आसपास में थोड़ा सा सपोर्ट रेजिस्टेंस की कहानी हो सकती है। ये मैंने मेरा व्यू Talegram में शेयर किया था। ट्रेड क्या लिया मैंने, अगेन आज फ्यूचर के अंदर में ही काम किया, क्योंकि फ्यूचर जब मालूम है कि अच्छा काम हो रहा है तो फ्यूचर्स के अंदर में बढ़िया पोजीशन मिल रही थी, फ्यूचर्स के अंदर में अच्छा प्रॉफिट हुआ। सो फ्यूचर में मैंने ट्रेड किया। तो ये लास्ट दो वीक से मैंने मेरा पूरा स्ट्रेटजी चेंज किया। डेफिनेटली मैंने थोड़ी स्ट्रेटजी के अंदर में काम करने की कोशिश की हुई है। हाँ, अब नेक्स्ट वीक से फिर से चालू करेंगे ऑप्शंस के अंदर में काम करना, ऑप्शंस के अंदर में कॉल लेना चालू करेंगे। क्यों? रीजन उसका क्या है कि जो मैं टेस्ट कर रहा था, जो मैं स्ट्रेटजी टेस्ट कर रहा था, वो स्ट्रेटजी कहीं ना कहीं मुझे सक्सेस होते हुए नजर आई हुई है। उस स्ट्रेटजी के अंदर में जो मेरा व्यू था, व्यू राइट बैठ रहा था। तो अब जब व्यू राइट है तो मैं ऑप्शंस के अंदर में ट्रेड कर सकता हूं। सो डेफिनेटली ऑप्शंस के अंदर में मंडे से ट्रेड करने की कोशिश करेंगे फिर से, जिस तरह से अप्रैल और मई के अंदर में ऑप्शंस के अंदर में बात हुई थी, फिर से उसी तरह से ऑप्शंस में बात करना चालू करेंगे। तो ये हमारा इंट्राडे ट्रेड्स के बारे में बात हो गया। सो फ्रेंड्स, ये बेसिकली मैं मेरे Talegram चैनल के ऊपर मैं शेयर करता हूं। अगर आप हमारे Talegram चैनल पे हैं तो बढ़िया बात है, अगर आप हमारे Talegram चैनल पे नहीं है तो हमारे Talegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। साथ में अगर आप ज्वाइन करना चाहें तो आप हमारा जो वेबसाइट है www.smarttradersclub.com, वहां पे जाके यहाँ पे आइकन पे प्रेस करके भी आप हमारा Talegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं या हमें Twitter पे फॉलो कर सकते हैं। रीजन क्या है ये बताने के पीछे, क्योंकि there are many fake channels जो Smart Traders Club के नाम पे या तो आपको SuperbShares के नाम पे फेक चैनल्स मिल जाएंगे Talegram के ऊपर में, जिसके अंदर में आपको थोड़े बहुत मेंबर्स भी मिल जाएंगे, लेकिन वहां पे आप ज्वाइन करेंगे तो कोई आपको मैसेज नहीं मिलता है। सो ऑथेंटिकेटेड जो सही है Smart Traders Club, अगर उसे ज्वाइन करना तो आप यहाँ से ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा कुछ कोर्सेज जो हम ऑनलाइन ऑफर करते हैं उन कोर्सेज के बारे में आप यहाँ पे डिटेल्स भी देख सकते हैं। सो चलिए बात कर लेते हैं nifty 50 और Bank Nifty के बारे में।
आने वाले वीक के अंदर में कैसे काम हो सकता है एंड क्या एक्सपेक्टेशन रखनी चाहिए, मार्केट बुलिश होगा या बेरिश, इसके बारे में बात कर लेते हैं। शुरुआत करेंगे nifty 50 के साथ में। nifty 50 जैसा मैंने बोला कल की फॉलो बाइंग देखने को हमें मिली हुई है, so we can see this clearly. कल की कल के ही ट्रेंड के हिसाब से काम करते हुए आज हम नजर आए हुए हैं। Twenty thousand, ten thousand two hundred and fifty four के पास में गए, हाई जो बनाए 10,271। Nifty के अंदर में 10,300 के आसपास में प्रॉफिट बुकिंग पॉसिबल है और ये हम डेली चार्ट के ऊपर में क्लियरली देख भी सकते हैं। 10,300 के आसपास हम दो बार गए हैं और वहां से हमने प्रॉफिट बुकिंग देखी है। इनफैक्ट हमने 9 June 2020 को हमने जो हाई बनाया था, that high point was somewhere close to 10,291। आज जो हाई बनाया है 10,272 के आसपास का है। Let's see क्या ये रैली हमें मंडे को भी देखने को मिलती है, क्योंकि अगर ये रैली मंडे को आपको देखने को मिली है तो एक आपको 10,300, 350 के आसपास में स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिलेगा, उसमें नो डाउट इन that. ये यहाँ पे स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस मिलेगा। एक बार कोशिश करें, अगर इसके ऊपर हम टिकते हैं तो 10,500 तक की रैली भी देखने को हमें मिल सकती है। थोड़ा उसके ऊपर में ध्यान दिया जा सकता है। ध्यान कहाँ रखना है, इंडिया विक्स के ऊपर में। अगर इंडिया विक्स आपको गिरते हुए नजर आए तो 10,500 भी पॉसिबल है। 10,300 के आसपास में आपको यहाँ पे एक बार मूवमेंट जरूर मिलेगा, 10,000 I mean to से रेजिस्टेंस जरूर मिलेगा। 50 मिनट, अगर 15 मिनट्स के चार्ट पे देखें तो 10,200 के आसपास में जाते ही या 130 को क्रॉस करते हुए, क्योंकि जो हमने बात किया हुआ था कल के दिन में कि अगर इस लाइन को क्रॉस करते हैं हम 10,040 के ऊपर में टिकते हैं तो एक बार चांसेस जो हम कल टिके थे, एक बार चांसेस बनता है हमें ऊपर जाने के लिए, एक बार हमें 100 पॉइंट का 100 पॉइंट का मूवमेंट देखने को मिल सकता है। We didn't move 100 point, we moved 200 point basically. So profit यहाँ पे भी बुक होते हुए नजर आया। अगर आपने कल का वीडियो देखा होगा सो डेफिनेटली आपने यहाँ पे ट्रेड लिया रहेगा, वहां पे प्रॉफिट बुकिंग हुई रहेगी। सो कैंडल कैसा है, बुलिश कैंडल है, बढ़िया कैंडल है, नीचे से बाइंग देखने को मिल रही है, ऊपर से इतनी ज्यादा कुछ खास प्रॉफिट बुकिंग देखने को नहीं मिल रही है। कॉन्फिडेंट बाई बोल सकते हैं, ट्रेंड फॉलो हुआ है कल का दिन का, सो डेफिनेटली एक, एक बार फॉलो अप बाइंग फिर से बनती है। जब हम इस ट्रेंड को तोड़ते हुए एक बार इस ट्रेंड को, जो ये ट्रेंड लाइन आपको दिख रही है, दो मैंने जैसे एक स्ट्रेट लाइन के हिसाब से ही ड्रॉ किया, बट इवन एक बार इस ट्रेंड लाइन को जब हम तोड़ेंगे तब हमें प्रॉफिट बुकिंग नजदीक आते हुए नजर आएगा और 10,200 के आसपास में आपको एक बार सपोर्ट मिलेगा नीचे की तरफ। जब भी आप यहाँ पे आएंगे 10,179 से लेके 10,200 के रेंज में एक बढ़िया सपोर्ट आपको मिलेगा नीचे की तरफ। ये है Nifty के बारे में। चलिए देख लेते हैं Nifty Option Chain पे क्या हमें रिफ्लेक्ट कर रहा है। दोस्तों कल का वीडियो अगर आपने देखा होगा तो कल के वीडियो में क्लियर कट हमने बोला था कि मार्केट ऊपर जाने का साइन आपको कहां से मिलेगा कल के दिन में। सो, उसके बारे में बात करेंगे। पहले देख लीजिए हमने 10,244 पे क्लोजिंग दी है, एट द मनी हमारा 10,200 होगा। So let's talk about 10,200।
ये हमारा एटीएम है 10,200, हम इसके बारे में बात करेंगे। कल के वीडियो में क्लियर कट हमने बात किया था कि अगर आपको 10,000 के ऊपर में अनवाइंडिंग देखने को मिल रही है सो मार्केट ऊपर जा सकता है। क्यों बोला था ऐसा? क्योंकि 10,000 के ऊपर में बहुत बढ़िया पोजीशन थी। कल हमने 10,000 के ऊपर क्लोजिंग दी थी, उसके बाद में भी यहाँ पे कुछ खास अनवाइंडिंग देखने को मिल नहीं रहा है। आज लगभग लगभग four lakh five, four lakh fifty thousand का ओपन इंटरेस्ट अनवाइंड होते हुए नजर आया हुआ है एंड 18 लाख के हिसाब से अगर मैं बात करूं तो ठीक ठाक ऑलमोस्ट 50% के आसपास में, you know इसका कंपैरिजन करूं अगर तो ऑलमोस्ट 50% के आसपास में अनवाइंडिंग होता हुआ, माफ करिए 25% के आसपास में अनवाइंडिंग होता हुआ नजर आया हुआ है। सो, अगर इसमें मिक्स करता तो ये 125% हो जाता बेसिकली। सो अनवाइंडिंग देखने को लेवल्स में मिल रहे हैं। इसका मतलब क्या हो सकता है? ये अनवाइंडिंग होके क्या घर पे जा रहा है? नहीं, अनवाइंडिंग होके एडिशन कहीं और भी देखने को मिल रहा है, यानी कॉल साइड से अनवाइंडिंग हो रहा है, पुट साइड में एडिशन हो रहा है। एंड ये एडिशन देखिए, जैसे कल के वीडियो में मैंने क्लियर कट बोला था कि अगर मार्केट किसी एक डायरेक्शन में जाता है और उस डायरेक्शन के अंदर में आपको प्राइजेस या ओपन इंटरेस्ट के बिल्ड होता हुआ नजर आए तो वो ट्रेंड के लिए वो बढ़िया चीज है। हम फिलहाल ऊपर की तरफ जा रहे हैं and open interest, highest open interest हमें शिफ्ट होता हुआ नजर आ रहा है और शिफ्ट होकर 10,000 पे आ गया है। जो 9,800 पे काम कर रहा था, जो 9,900 पे काम कर रहा था, वो शिफ्ट होके या 9,500 पे जो था वो शिफ्ट होके अभी 10,000 के आसपास में नजर आ रहा है। 9,500 अभी भी 40 लाख का हमें यहाँ पे ओपन इंटरेस्ट है, बट जब मैं बात कर रहा हूँ 39,62,000, डेफिनेटली ये ज्यादा स्ट्रांग नजर आ रहा है। Why I am saying so, reason being पहले तो ये बहुत ही नजदीक है, 10,200 के नजदीक है। दूसरा, आज यहाँ पे आपको मीनिंगफुल राइटिंग देखने को मिल रही है। सो 10,000 अब टेस्ट करना इंपॉर्टेंट हो गया। 10,000 why I am saying test करना, क्योंकि इसके आसपास में मिला बाय एनी न्यूज, अगर 10,000 के आसपास में मिला तो आपको बाइंग अपॉर्चुनिटी एक बार देखनी चाहिए वहां पे। साइकोलॉजिकली भी 10,000 एक इंपॉर्टेंट लेवल है। अ, अगर मैं दूसरे पोजीशंस के बारे में बात करूं तो देखिए आपको 37 लाख का ओपन इंटरेस्ट 9,900 पे भी मिलेगा, यानी 10,000 तोड़ के हम नीचे की तरफ जा रहे हैं तो 9,900 पे भी बढ़िया ओपन इंटरेस्ट है एंड बढ़िया राइटिंग देखने को मिल रही है। अगर मैं कॉल साइड में बात करूं तो कॉल साइड में आपको हाईएस्ट ओपन जो है ओपन इंटरेस्ट 34 लाख का दिखाई देगा। कहां दिखाई दे रहा है? 10,500, यानी यहाँ पे अभी भी 10,500 ओपन इंटरेस्ट का अच्छा काम कर रहा है, ओपन इंटरेस्ट 34 लाख का अच्छा खासा है वहां पे। इसके अलावा 25 लाख, 22 लाख ये भी बढ़िया ओपन इंटरेस्ट है। इवन 31 लाख का भी बढ़िया ओपन इंटरेस्ट 11,000 पे है। सो एडिशन, ये राइटिंग ही मैं बोलूंगा nine lakh sixty thousand, sixteen thousand का राइटिंग यहाँ पे हुआ है, यानी जो बड़ी रेंज है अभी भी 1000 पॉइंट के आसपास की है और वो 10,000 से 11,000 के बीच की है। Nine three lakh forty two thousand का ओपन इंटरेस्ट एडिशन है, लॉन्ग्स बनते हुए नजर आ रहे हैं, यानी ऊपर जाते समय डेफिनेटली आपको 10,300 पे तो एक बार प्रॉब्लम आएगा ही आएगा, क्योंकि 25 लाख का ओपन इंटरेस्ट है यहाँ पे। लेकिन 10,500 आपके लिए रियल टेस्ट का काम करेगा। चांसेस है अगर हम 10,300 के ऊपर थोड़ी देर सस्टेन करें, 330, 340 पे थोड़ी देर सस्टेन करें, तो आपको जितने शॉर्ट्स बने हैं ये शॉर्ट्स निकलते हुए मार्केट से नजर आएंगे और मार्केट के अंदर में रियल मूव देखने को मिलेगा।
वेडनेसडे, थर्सडे इसके लिए सही टाइम है, सही दिन है जो ये शॉर्ट कवरिंग नजर आवे आपके लिए। सो नजर रखिएगा उसके ऊपर। 10,500 एक पॉसिबिलिटी है इस वीक के अंदर में, और नीचे की तरफ 10,000 पे सपोर्ट है। तो छोटे रेंज की बात करें तो छोटा रेंज जो है फिलहाल 10,000 से 10,300 है, और ये क्रॉस हुआ तो 10,500, यानी इस रेंज के अंदर में Nifty आने वाले वीक के अंदर में काम करता हुआ नजर आ सकता है। देखते हैं क्या स्ट्रैडल भी इसे सपोर्ट कर रहा है 123 रुपीज एंड 138 रुपीज कितना हो गया लगभग लगभग अगर हम देखें इसे सत्तर टू हंड्रेड एंड सेवेंटी पॉइंट्स के आसपास की बात हो रही है, 200 के आसपास है, यानी 470 और नीचे की तरफ 270 यानी 10,000 तोड़ के नीचे की तरफ तो 9,900 पे बढ़िया सपोर्ट है। सो डेफिनेटली स्ट्रैडल भी इसे अप्रूव कर रहा है, स्ट्रैडल भी इसी रेंज के बारे में बात कर रहा है। चांसेस है 10,500, अगर 10,300 टूटा एक बार फिर से पोजीशन लॉन्ग की जा सकती है 10,500 के लिए, एंड अगर 10,000 के पास में मिलता है तो पोजीशन लॉन्ग करके की जा सकती है। इन केस 10,300 के आसपास में आपको रेजिस्टेंस मिला और पोजीशन यहाँ पे अनवाइंड होते हुए नजर नहीं आई, फर्दर अनवाइंड की मैं बात करूं नहीं आई, सो एक बार पॉसिबल है आप 10,000 फिर से आते हुए नजर आए। Option Chain पे लाइव मार्केट में नजर रखना बहुत जरूरी है, आपको काफी अच्छे क्लू देता है ये। Bank Nifty के बारे में बात करें, कल का ही ये ट्रेंड लाइन है, उसी ट्रेंड लाइन पे देखिए आके हमने आज के दिन में थोड़ा सा रेजिस्टेंस लिया हुआ है। इनफैक्ट अगर मैं बात करूं इन चार कैंडल के बारे में जो 15 मिनट्स के कैंडल हैं, ये तो दिखा रहे हैं थोड़ी सी थकावट। यहां से मैं एक घंटे तक मार्केट 21,400 के लेवल पे काम किया है, सो प्रॉफिट बुकिंग आनी बनती है। प्रॉफिट बुकिंग आई, सेम ट्रेंड लाइन पे सपोर्ट मिला, then again हमने यहाँ पे सपोर्ट लिया, तोड़ा एंड then ऊपर की तरफ जाके दूसरे जो मिडिल ट्रेंड लाइन है वहां पे हमने क्लोजिंग दी हुई है। किस तरह से काम हुआ है, फॉलोअप बाइंग यहाँ पे भी देखने को मिली है, लेकिन Nifty के अंदर में जो फॉलोअप बाइंग थी आप देख सकते हैं वो कहीं गिरावट नहीं दिखा रही है, पर Bank Nifty के अंदर में ऊपर जाके थोड़ी सी थकावट नजर आई। सो, अगर एक सिंपल स्टेटमेंट बोलना हो कि Nifty वीक है कि Bank Nifty वीक है, क्लियर कट बोला जा सकता है कि Bank Nifty वीक नजर आ रहा है Nifty से। बहुत ज्यादा वीक नजर आ रहा है नहीं, ऐसी बात नहीं है। 21,600 पे प्रॉफिट बुकिंग उसके आसपास में देखने को मिलती है। सेम है Nifty पे भी हमें 10,300 पे प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलनी चाहिए। अगर वहां पे 10,300 टूटता है, यहाँ पे आपको 22,000 के लेवल नजर आ सकते हैं Bank Nifty में, पॉसिबिलिटी है। दो, मैं ये क्लियर कट बोलना चाहूंगा कि Nifty की रैली के अंदर में बहुत बड़ा हाथ फिलहाल एक ही स्टॉक का जो रिलायंस है, बहुत बड़ा हाथ है उसका, बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है उसका। सेम यहाँ पे आईसीआईसीआई बैंक ने कंट्रीब्यूट किया है, एचडीएफसी बैंक ने कंट्रीब्यूट किया, बैंकों ने यहाँ पे कंट्रीब्यूट किया है। लेकिन ये जो रेंज है ये थोड़ी सी थकावट भरी रेंज है। आपको नीचे कब जाना है 10,200, देखिए माफ कर 21,200 के आसपास में हमने रेजिस्टेंस भी लिया हुआ है, हमने सपोर्ट भी लिया हुआ है यहाँ पे। सो पहले 21,200 के आसपास में यहाँ पे रेजिस्टेंस से काम हुआ, then after that हमने सब उसे ब्रेक करके ऊपर की तरफ गया, then यहाँ पे हमने सपोर्ट लिया, then resistance लिया, उस हिसाब से काम हुआ है यहाँ पे।
करना क्या है, नजर रखना है 21,200 के लेवल पे एंड 21,600 के लेवल पे। अगर 21,600 से यू टर्न ले रहा है मार्केट एंड 21,500 को तोड़ रहा है, नीचे की तरफ आ रहा है, सो एक बार 21,250 के Levels पॉसिबल हो सकते हैं। 21,600 को तोड़ के सस्टेन कर रहा है 21, फिर 22,000 लेवल भी पॉसिबल है एक बार। साथ में विक्स के ऊपर में ध्यान रखना है, उसको ध्यान रखेंगे, उसके ऊपर देखेंगे कैसे काम हो रहा है। सो सेम वे यहाँ पे Levels के बारे में बात कर रहे हैं, 21,540 से रेजिस्टेंस है, नीचे की तरफ जो सपोर्ट है वो twenty one, twenty thousand nine sixty seven and 21,200 पे सपोर्ट है। सेम चीज यहाँ पे एक बार डेली कैंडल भी देख लेते हैं, डेली कैंडल में कैसे काम हुआ है। सो अगर डेली कैंडल देखेंगे तो कल क्या जो हमें रन देखने को मिला, आज उसका आधा ही बॉडी है, बहुत बड़ी बॉडी नहीं बनी हुई है, पर उसकी आधी बॉडी है। जिस तरह से बात कर रहे हैं 21,794 800 तक की रैली पॉसिबल है, आ, उसके आसपास जाते ही प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल रहा है। इनफैक्ट प्रॉफिट बुकिंग आपका 21,550 के आसपास में ही चालू हो जाता है। आज के दिन में तो हमें 481 से ही देखने को, थोड़ी बहुत देखने को मिली है प्रॉफिट बुकिंग। नीचे की तरफ अगर 21, जैसा मैंने बोला 21,200 के आसपास में मिलता है, एक बार लॉन्ग करिए, देखिए मार्केट क्या है, व्यू क्या बन रहा है। अगर व्यू पॉजिटिव है 21,200 के आसपास में मिल रहा है, सो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी आपके लिए बनेगी फॉर the target of 21,500। अगर 21,200 के नीचे जा रहे हैं या 21,500 के आसपास में है एंड व्यू थोड़ा बेरिश होता हुआ नजर आ रहा है, शॉर्ट पोजीशन बना लीजिए, आपको 20,900 या 21,000 के लेवल देखने को मिल सकते हैं। Option Chain देख लेते हैं। Option Chain के अंदर में हमने क्लोजिंग दी है 21,338 पे, सो 21,400 will be at the sorry 21,300 will be at the money. Let's talk about 21,300। Position देख लेते हैं कैसी है, one lakh twenty one seven thousand and one lakh nine thousand. 21,500 read करने की कोशिश करेंगे। लॉन्ग पोजीशन बनी हुई है, 3,97,000 का ओपन इंटरेस्ट है। हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट अभी भी 22,000 पे बना हुआ नजर आ रहा है। हाईएस्ट ओपन, दो पोजीशंस लॉन्ग्स हैं, 4,49,000, 4,99,000। पोजीशंस नीचे की तरफ भी थोड़े से शिफ्ट हो रहे हैं, बन रहे हैं। सो राइटिंग हुई है 22,500 पे, राइटिंग हुई है 23,000 पे एंड ठीक ठाक राइटिंग हुई है। इनफैक्ट अगर आप देखें तो मीनिंगफुल राइटिंग में बोल सकता हूँ इसे, यानी रेंज थोड़ा सा नीचे शिफ्ट होते हुए नजर आ रहा है। कल के दिन में हाँ, दो हाईएस्ट इंटरेस्ट अभी भी 22,000 पे है। जो राइटिंग करना जो प्रीफर कर रहे हैं 2,30,000 का एडिशन 22,500 पे है। कॉल पुट साइड देख लेते हैं। देखिए 2,59,000 की राइटिंग, 21,000 कॉन्फिडेंट राइटिंग बोलूंगा। Why am saying confident writing? इतना नजदीक में आके राइटिंग करना over the period of weekend, like you know Saturday Sunday छुट्टी है, ये थोड़ा रिस्क ज्यादा होता है। सो 2,59,000 की कॉन्फिडेंट राइटिंग में बोल सकता हूँ। यहाँ पे जिन्होंने राइटिंग की है वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट 21,000 शायद नहीं तोड़ेगा मंडे के दिन में, उनका ये एक्सपेक्टेशन है और वो एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि मार्केट ऊपर की तरफ जाएगा। सो 4,65,000 हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट अभी भी 20,000 पे नजर आ रहा है। सो 20,000 से 22,000 का रेंज अभी भी है। रेंज थोड़ा सा शिफ्ट होते हुए नजर आ रहा है। सो रेंज अगर शिफ्ट हो रहा है तो आप 500 पॉइंट का शिफ्ट देख सकते हैं। ये 22,500 के आसपास में फिलहाल नजर आ रहा है। आ, क्या हो सकता है, ये तो बड़ी रेंज है, क्या हो सकता है छोटी रेंज पे 21,000 पे ध्यान रखना है हमें। 21,000 से 22,000 के बीच में काम होता हुआ नजर आएगा। अनवाइंडिंग पे नजर रखिएगा, अगर अनवाइंडिंग होते हुए यहाँ पे आपको 21,500 के आसपास में थोड़ी अनवाइंडिंग होते हुए नजर आए, या बेसिकली तो इतनी खास पोजीशन कुछ बनी नहीं है, लेकिन 21,000 पे भी अगर अनवाइंडिंग होते हुए नजर आए तो हम लॉन्ग्स बना रहे हैं, हम ऊपर की तरफ जाते हुए नजर आ सकते हैं। इसके अलावा यहाँ पे आपको स्ट्रैडल देख लेते हैं, 469 का है एंड 464 का है, मतलब कितना हुआ लगभग लगभग अगर आप देखेंगे तो 930 पॉइंट्स के आसपास की मैं बात कर रहा हूँ। सो 1000 पॉइंट का तो स्ट्रैडल बन ही रहा है, 21,300 से 1000 पॉइंट नीचे जाएंगे, सो 20,300 की बात हो रही है वहां पे, एंड ऊपर की तरफ आते हैं तो लगभग लगभग 22,300 की बात हो रही है। रेंज 21,200, 21,000 से 22,000 के बीच का है। स्ट्रैडल से इसके हम नीचे जाते हैं तो हम नीचे की तरफ जा सकते हैं, नीचे 20,300 तक। आई एक्सपेक्ट कि अगर 20,600 के आसपास किसी भी न्यूज के चलते आपको मिला तो एक बाइंग अपॉर्चुनिटी अच्छी बन सकती है वहां पे, और ऊपर की तरफ 21,600 पे ध्यान दीजिएगा। सो, ये बात हो गया nifty 50 और bank Nifty के बारे में। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो में कुछ पसंद आए तो वीडियो को जरूर लाइक करिएगा, दोस्तों के साथ में शेयर करिएगा। अगर वीडियो में कुछ पसंद नहीं आया तो आपसे रिक्वेस्ट करेंगे कि कमेंट बॉक्स में लिख के उसे मेंशन करिए so that we can improve our self. साथ में पिछले दो हफ्तों से आ, मेरे हेल्थ इश्यूज की वजह से मैं जो 5 स्टॉक्स में नॉर्मली डिस्कस करता था, जो वीक के अंदर मैं काम कर सकता हूँ, उसके बारे में नहीं डाल पा रहा हूँ। इस बार पूरी कोशिश होगी कि संडे के दिन आपको वीडियो मिल जाए। एंड जो 5 स्टॉक्स हमने 2-3 हफ्ते डाले हुए थे उसके अंदर में काफी मूवमेंट देखने को भी मिला हुआ था। पूरी कोशिश होगी संडे को वीडियो देखने को आपको मिले। सो, दोस्तों अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब किया, thank you very much for subscribing the channel. अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो आपको बता दें चैनल को सब्सक्राइब करने का बेनिफिट क्या होता है। चैनल को सब्सक्राइब करने की वजह से आपको nifty 50 और Bank Nifty का डेली व्यू मिलेगा, अनबायस्ड व्यू मिलेगा और Levels देखने को मिलेंगे। साथ में हमारे इंटरडे ट्रेड्स के बारे में इंफॉर्मेशन भी मिलता रहता है। So guys thank you very much for watching this video. Hope आपको वीडियो पसंद आया रहेगा। होप आने वाला वीक आपके लिए प्रॉफिटेबल हो और ये महीना, ये एक्सपायरी आपके लिए बहुत प्रॉफिटेबल हो। Thank you very much for watching this video. Good night.